वल्कम तुदर न्यू टेस्ट सीरीज थीरी सी हिस्टिरी मौर उत्तर पिरियड स्टार्ट कुईज फर्स्ट कोश्चन आपके स्क्रीन पर है एवरीवन स्टार्ट सभी लोग तयार है सुरू करते हैं सरव पर्थम भारत में विसुद संस्क्रीत भासा में लंबा अभिलेक किस राजा द्वारा जारी किया गया विसुद संस्क्रीत भासा में सरव पर्थम भारत में सबसे लंबा अभिलेक लंबा एक अभिलेक जारी किया गया था किसकी द्वारा सक राजा रुद्रदमन के द्वारा सही जवाब है कि सरपर्थम भारत में विसुद संस्क्रीत भासा में लंबा अविलेक जारी किया गया सक्क राजा रुद्रदमन के द्वारा तो अब हम लोग नेश्ट कोश्चन की तरफ बढ़ते हैं और अगला कोश्चन किस राजा के सासनकाल में इसाई धर्म प्रचारक सेंट थॉम्स भारत आया था किसकी सासनकाल में गोंदो फिर्नस राजा के सासनकाल में इसाई धर्म प्रचारक सेंट थॉम्स भारत आया किस कुसान सासक ने सरवपर्थम स्वर्ण मुद्राय जारी की तो स्वर्ण मुद्राय जारी करने वाले सासक थे सरवपर्थम किस ने किया था कड़ फिसस टू ने कड़ फिसस टू ने सरवपर्थम स्वर्ण मुद्राय जारी की किस वंस के सासकों ने छत्रप परनाली का परयोग किया तो छत्रप परनाली का परयोग किया सकों ने छत्रप परनाली का परयोग किया त्रतार मुक्ति दाता की उपाधी किस वंस के सासकों ने धारन किया त्रतार मुक्तिदाता की उपाधी धारन करने वाले सासक थे किस वंस के सासक थे तो थे सक वंस के सासक, सक वंस के सासको ने त्रतार मुक्तिदाता की उपाधी धारन की प्राचेन काल के भारत पर आक्रमनों के सम्मंद में सही कालानुक्रम क्या है प्राचेन काल में जो भारत पर आक्रमन हुआ उसके सम्मंद में सही कालानुक्रम ठीक है ना कालानुक्रम आपको बताना है कौन सा सही है तो जल्दी से बताईए कौन सा युनानी सक कुसान युनानी सक का कुसान काला नुकरम सही है भारत में प्रथम बार सैनिक सासन वेभार में लाया गया ग्रीकों के द्वारा इसा पुर्व दूसरी सदी के प्रारम में उत्री अफगानिस्तान में स्थापित भारत युनानी राज था कौन था तो था बैक्टिरिया इसा पुर्व दूसरी सदी के प्रारम में उत्री अफगानिस्तान में स्थापित भारत युनानी राज था बैक्टिरिया चार धातुों सोना चांदी तांबा एवं सीसा के समिस्रन से बनने वाले सिक्के को क्या कहा जाता था कासारपन सरपर्थम रोम के साथ किन लोगों का व्यापार प्रारंब हुआ तो सम सरपर्थम रोम के साथ व्यापार प्रारंब हुआ तमिलो एवं चेरो का व्यापार प्रारंब हुआ सरपर्थम मौर्योत्तर कालिन प्रमुक बंदरगाहों में कौन सत्य है इनमें से कौन एक है, जो मौत्र कालीन प्रमुक-बंदरगाह नहीं थे। तो अरीका मेडू तो थे ही, बेरी गाजा, भरोच भी थे, बार बैरीकम भी थे, कोच्छीन नहीं था। ये तीन थे सल्जिए है आपको कौन कोन है अरिका ओढ collaborate said यह भी सही और बैरिक यह विस है और कोचीन नहीं है मौर्स ज्थे स्थान को पैरिय प्लस एvel द suffered इरिथ्रियन सी में पोडेकु नाम से संबोधित किया गया है किसे अरीका मेडू को कहा गया है मौर उत्तरकाल में किसने भारत में हिंद युनानी राज की अस्थापना की डेमेट्रियस ने की निम्न में से किसने अपने जीवन के उत्रार्ध में अपने पुत्रों के हाथों में राज सत्ता सौप कर बहुत भिच्छू हो गया तो बहुत भिच्छू बनने वाले हैं अपने जीवन के उत्रार्ध में अपने पुत्र के हाथों में राज सत्ता सौप कर मिनांडर मिनांडर ने कुसानों का सम्बंद किस से था कुसानों का सम्बंद था चीन के यूची जनजाती से रोमन सामराज के अनुसरन पर किस वन्स के सासकों ने कैसर सीजर उपाधी ग्रहन की तो कैसर सीजर उपाधी ग्रहन करने वाले सासक थे कौन थे कुशान कुशान थे रोमन सामराज के अनुसरन पर कुशान वन्स के सासकों ने कैसर सीजर उपाधी ग्रहन की प्राचीन भारत में निम्न में से किस एक ने नियमित रूप से सोने के सिक्के चलाएं तो सोने के सिक्के नियमित रूप से प्राचीन भारत में चलाएं हैं कुशान ने किस अभिलेख में चंद्रगुप्त मौर और असोग दोनों का उलेख किया गया है कौन सा ऐसा अभी लेख है जिसमें आपको चंद्रगुप्त मौर और असोक दोनों का उलेख किया गया है बताएंगे तो महा छत्र तप रुद्र दमन का जूनागड अभी लेख में महा छत्रप रुद्र दमन का जूनागड अभी लेख में चंद्र गुप्त मौर और असोक दोनों का उलेख मिलता है कि सात्वाहा नरेश हाल के समकालीन गुनार में किस प्राकृत ग्रंथ की रचना की गई है तो व्रियत कथा सात्वाहा नरेश हाल के समकालीन गुनार ने प्राकृत ग्रंथ में प्राकृत ग्रंथ की रचना की थी कौन सी व्रियत कथा रोमन सामराज के अनुसरन पर किस वन्स के सासकों कैसर सीजर की उपादी द्रण की तो ये तो मैंने आपको बताया ही किसने कुशान सबको याद है ओके थैंक यू तो डिस्क्रिप्शन में जा करके आप टेस्ट देना ना भूलेंगे थैंक यू गुडबाई